देखिए, एक hanky या rumaal हमको रोज़ धोने की ज़रूरत पड़ती है। प्रॉब्लम कब आती है? जब हमें इसको छोटी सी चीज़ को आयन करना होता है। अब छोटी सी चीज़ के लिए आप पूरी की पूरी आयन तो उठा के नहीं लेकर आओगे। आज मैं आपके साथ वही शेयर करने वाली हूँ, विदाउट आयन आप किस तरीके से अपने hanky को तुरंत दिख सक दिखा सकते हो कि उसमें ironing की गई हो। तो पहले तो आप धोएंगे hanky को और उसमें थोड़ा पानी रहने देना है, पूरा नहीं निचोड़ना है। और इसको इस तरीके से स्ट्रेच कर करके आप अपनी टाइल्स लगा टाइल्स में लगा दो, बाथरूम में जो टाइल्स हैं उसमें स्ट्रेच करके पूरा चिपका दो, आराम से चिपक जाएगा। थोड़ा सा मॉइस्ट तो होगा ही कपड़ा, तो आराम से ये इस तरीके से चिपक जाएगा। अब आप वेट कीजिए, हंड्रेड परसेंट इसको ड्राई होने दीजिए। ड्राई भी हो जाएगा तो अपने आप गिरेगा नहीं hanky जब तक आप इसको खींच के नहीं निकालोगे। अब देखिए, जैसे यहाँ पे निकाला है ये hanky, पूरा है ये आयरन लग रहा है जैसे कि किसी ने प्रेस मारी हो इसमें। तो नीटली क्रीज बना के आप इसको अच्छे तरीके से फोल्ड कीजिए और लगेगा आपको कि जैसे मेरा hanky iron होके आया है। तो यहाँ पे जो टाइल्स आपको दिख रही हैं, इसमें आप देख सकते हैं कि कुछ पैटर्न बना हुआ है, तो वो पैटर्न इस कपड़े के पीछे छप गया है, hanky के पीछे। तो if in your bathroom you have got proper flat tiles without any pattern, तो आपको तो hanky बिल्कुल वैसा लगेगा जैसे बिल्कुल फ्लैट आयन होके आया हो। जैसे ये वाला है, ये वाली टाइल पे बिल्कुल भी पैटर्न नहीं है, तो ये देखिए कितना नीट लग रहा है। तो इसको इस तरीके से क्रीज बना बना के फोल्ड कीजिए और नीटली जब आप इसको फोल्ड कर देंगे, so it is as good as being ironed. ये देखिए। सो अगर आपको ये वाला hack पसंद आया, ट्राई ज़रूर करना और अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर करना, चैनल को।